हेलो दोस्तों दोस्तों आज की कहानी का नाम है हमारा कोयल का गीत। कोयल के गीत खो गए हैं। हर ऋतु में अपनी आवाज़ ढूँढने की कोशिश करता है, पर उसकी हर कोशिश नाकाम हो जाती है। क्या आपको लगता है कि कोयल कभी गा पाएगा? बताओ बताओ, जानने के लिए शुरू करते हैं आज की कहानी। एक बार एक काला कोयल था। वह मीठे गीत गाता था, खासकर अलग अलग ऋतुओं के बारे में। बैसाख के महीने में कोयल बीमार पड़ गया। अब वह गाना नहीं गा पा रहा था। उसे बहुत दुख हुआ। गर्मियाँ आ गईं। जेठ के महीने में आम और कटहल पककर तैयार थे। कोयल उनके रसीलेपन के गीत गाना चाहता था। वह डाल डाल पर उड़ता और गाने की कोशिश करता, मगर उसके गले से आवाज़ नहीं निकली। सेमल के पेड़ ने उदास कोयल को देखा। पेड़ ने कहा, अभी मौसम बहुत गर्म है, ज़रूर इस वजह से तुम गा नहीं पा रहे हो। बस बारिश का इंतज़ार करो, जब बारिश आएगी तो बूंदों की मधुर टिप टिप से तुम्हें गाने में मदद मिलेगी। फिर कोयल बारिश का इंतज़ार करता रहा। फिर क्या हुआ? सावन आया। आषाढ़ और श्रावण के महीनों में बारिश की चादर ने धरती को लपेट लिया। नदियाँ, नहरें, झीलें और खेत सब पानी से भर गए और कोयल भी पूरा पानी में भीग गया। कदम के पेड़ पर फूलों के पीले गुच्छे खिल उठे। अपनी आवाज़ की खोज में कोयल एक पेड़ से दूसरे पेड़ तक उड़ता रहा। फिर भी उसे उसकी खोई आवाज़ कहीं नहीं मिली। बेचारा उसने फिर क्या करा होगा? शरद ऋतु में बारिशें बंद हो गईं। भाद्र और अश्विन के महीने आ गए। सफ़ेद कांस के फूल खिले। जल्द ही ज़मीन उनकी पंखुड़ियों से ढक गई। पके हुए फल ताड़ के पेड़ों से लटके थे। कोयल ने उनकी सुंदरता के गीत गाने की कोशिश की। उसकी कोशिश असफल रही, लेकिन फिर भी कोयल ने हार नहीं मानी। कार्तिक और अगहन के महीने में पतझड़ आई। किसानों ने नई चावलों की कटाई की। अच्छी फसल होने की खुशी में मनाए जाने वाले त्योहार पर भी कोयल नहीं गा पाया। बहुत ही बेचारा परेशान हो गया था, लेकिन उसने हार नहीं मानी थी। फिर क्या हुआ? वह एकदम निराश हो चुका था। फिर औरतों ने खजूर के पेड़ के रस से गुड़ बनाया। उन्होंने मीठे पकवान भी बनाए। खेत पीले सरसों के फूलों में उज्जवल थे। साल लगभग खत्म होने वाला था, लेकिन कोयल अब तक गा नहीं पा रहा था। वह रोने लगा। क्या उसके गीत हमेशा के लिए खो गए हैं? साल के अंत में बसंत आई। फागुन और चैत्र के महीने में पेड़ों पर नए पत्ते उगने लगे। आम के पेड़ों पे नई कलियां उगाईं। मधुमक्खियों ने गाना शुरू कर दिया। कोयल के कानों में मधुमक्खियां भिनभिनाईं। कोयल ने फिर से गाने की कोशिश की, पर कोई फायदा नहीं हुआ। मधुमक्खियों ने गाना बंद नहीं किया, वे गुनगुनाती रहीं। इसीलिए कोयल भी गाने की कोशिश करता रहा। अंत में उसके गले से एक धीमी सी आवाज़ आई, कू। आखिरकार कोयल ने एक मधुर गीत गाया। साल भर की उसकी मेहनत बेकार नहीं गई। अब कोयल बसंत के पक्षी के रूप में जाना चाहता है और उसके सुरीले गीतों में बसंत ऋतु का आगमन होता है। दोस्तों, कैसी लगी आपको यह कहानी? इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि कितनी भी मुश्किलें आएँ या कितनी भी दिक्कतें आएँ, हमें हमेशा प्रयास करते रहना चाहिए। मंजिल हमें एक न एक दिन ज़रूर मिल जाती है। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली कहानी में। धन्यवाद।